Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम प्लेटो के सामान्य परिचय को देखेंगे। आज हम देखेंगे कि एक इंट्रोडक्शन देखेंगे कि प्लेटो का क्या इंट्रोडक्शन है। दोस्तों, यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि प्लेटो ने कई सारे सिद्धांतों की बात की थी। उन सभी सिद्धांतों की वीडियो सेपरेट मैं आपको दे दूंगा, प्रोवाइड कर दूंगा, एंड स्क्रीन पर या प्लेलिस्ट वगैरह में आपको वो वीडियोस मिल जाएंगी। और जो ये सीरीज़ चल रही है वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर्स की, ये यूपीएससी ऑप्शनल के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने के साथ ही साथ यूजीसी नेट एग्ज़ाम के लिए और दूसरे भी एग्ज़ाम के लिए जिनका ये टॉपिक है उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ इस पूरी सीरीज़ को ध्यान से देखें। अब आगे बढ़ते हैं और आज की अपनी वीडियो शुरू करते हैं। अब हम बात करते हैं प्लेटो के सामान्य परिचय की। दोस्तों, ये जो इंट्रोडक्शन है वो आपको बताएगा कि प्लेटो क्या था, उसने कौन-कौन सी बातें कही हैं, ये आपको एक समरी देगा। तो ये इंट्रोडक्शन इंपॉर्टेंट है। तो ये प्लेटो का इंट्रोडक्शन है। प्लेटो प्राचीन यूनान का अत्यंत प्रभावशाली दार्शनिक था। पश्चिमी परंपरा में उसे सबसे पहला व्यवस्थित राजनीति सिद्धांतकार माना जाता है। उसने राजनीति की ऐसी समस्याओं पर विचार किया जो आज के युग में भी बहुत महत्वपूर्ण समझी जाती हैं। उसने इनका ऐसा विश्लेषण प्रस्तुत किया जो आज भी चर्चा, परिचर्चा और वाद विवाद का विषय बना हुआ है और संभवतः युग युगांतर तक बना रहेगा। तो देखिए दोस्तों, जो प्लेटो था वो एक बहुत ज़्यादा प्रभावशाली दार्शनिक था, फिलोसफर था। अब फिलोसफर का मतलब होता है किसी फिलोसफर क्या करते हैं कि किसी टॉपिक के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, समझते हैं और फिर अपना विचार प्रस्तुत करते हैं। तो प्लेटो एक बहुत अच्छा दार्शनिक था प्राचीन यूनान का। और जो पश्चिमी परंपरा है, मतलब जो वेस्टर्न जो लोग हैं उसके अनुसार, उनके अनुसार सबसे पहला व्यवस्थित राजनीति सिद्धांतकार प्लेटो था। मतलब प्लेटो ने ही राजनीति को व्यवस्थित करके उसका अध्ययन करना शुरू किया। प्लेटो का जन्म एथेंस के एक कुलीन परिवार में हुआ था, इसलिए राजनीतिक महत्वाकांक्षा उसे उत्तराधिकार में मिली थी। मूलतः उसका नाम एरिस्टोक्लीस था। वह एक सुंदर और हष्ट-पुष्ट युवक के रूप में बड़ा हुआ और उसके चौड़े कंधों को देखकर ही उसे प्लेटो कहा जाने लगा। उसने दो बार खेलों में इनाम जीते और एक वीर सैनिक के रूप में भी ख्याति अर्जित की। इतना सब होते हुए भी सुकरात की अद्भुत तर्क विद्या ने उसके मन को आकर्षित किया और एक कुशल दार्शनिक बना दिया।
तो फ्रेंड्स, जो प्लेटो था उसका जन्म एक बड़े परिवार में हुआ था, तो इस कारण से राजनीति के बारे में जानने की उसकी जो इच्छा थी वो उसे एक तरह से अपने परिवार से ही मिली थी। और प्लेटो जो था वो काफ़ी मतलब खेल कूद में भी काफ़ी अच्छा था और उसका काफ़ी शरीर अच्छा था। वो सैनिक के रूप में भी, एक वीर सैनिक के रूप में भी उसका नाम हुआ था। बट फिर भी सुकरात से वो प्रेरित हुआ। सुकरात को उसने जब देखा कि वो किस तरह से तर्क करते हैं, वितर्क करते हैं, तो उनकी शरण में वो गया, उनसे मतलब शिक्षा ली उसने, तो वो एक बहुत अच्छा दार्शनिक बनकर उभरा। सुकरात जो था वो अरस्तु का टीचर था। 1999 ईस्वी ईसा पूर्व में जब सुकरात को प्राणदंड दिया गया तब तक वह सुकरात की छत्रछाया में रहा, मतलब वो सुकरात के साथ लंबे समय तक था। सुकरात की मृत्यु के बाद उसने कई वर्ष तक यूनान, मिस्र और इटली की यात्रा करके वहाँ की शासन प्रणालियों का अध्ययन किया। वह फारस भी गया। कुछ विद्वानों के अनुसार वह भारत भी आया, जहाँ उसने वेदांत की शिक्षा ली। यह केवल संयोग ही की बात नहीं हो सकती कि न्याय के संबंध में प्लेटो के विचार धर्म के संबंध में प्राचीन भारतीय चिंतन से बहुत मिलते जुलते हैं। फ्रेंड्स, इंट्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा इसे समझा नहीं रहा हूँ, बस थोड़ा सा रीड करते जा रहा हूँ। अपनी विदेश यात्राओं से लौटकर प्लेटो ने दर्शन शास्त्र के विस्तृत अध्ययन और निरूपण के उद्देश्य से अपनी प्रसिद्ध अकादमी स्थापित की, जिसने प्राचीन यूनान को अनेक विधिवेत्ता और राजमर्मज्ञ प्रदान किए, मतलब राजनीतिज्ञ प्रदान किए। प्लेटो का विख्यात शिष्य अरस्तु इसी अकादमी की देन था। तो देखिए दोस्तों, प्लेटो ने एक एकेडमी की स्थापना की थी, उसने एक एकेडमी इस्टेब्लिश की थी जो कि बहुत अच्छी थी, जिसमें राजनीति से संबंधित दर्शन शास्त्र वगैरह का अध्ययन किया जाता था और इसी एकेडमी में पढ़कर अरस्तु सामने आए थे। प्लेटो ने अपने न्याय के सिद्धांत को साकार रूप देने के लिए आदर्श राज्य की संकल्पना प्रस्तुत की। इसका विवरण उसके प्रसिद्ध ग्रंथ रिपब्लिक के अंतर्गत दिया गया है। उसमें उसने यह विश्वास व्यक्त किया है कि समाज का उद्धार तभी हो सकता है जब शासन की बागडोर दार्शनिकों के हाथों में दे दी जाए या फिर शासक स्वयं दर्शन शास्त्र की शिक्षा प्राप्त करके दार्शनिक बन जाए। देखिए दोस्तों, प्लेटो ने एक बुक लिखी थी रिपब्लिक, जिसके अंतर्गत उन्होंने न्याय के सिद्धांत की बात की है। अब उन्होंने न्याय के सिद्धांत की बात क्यों की थी, तो उन्हों उनका जो उद्देश्य था प्लेटो का, वो था एक आदर्श राज्य की स्थापना करना, एक आइडियल स्टेट की स्थापना करना जो बहुत अच्छा हो। उस आदर्श राज्य की स्थापना करने के लिए प्लेटो ने न्याय सिद्धांत बनाया और उस न्याय सिद्धांत के अंतर्गत प्लेटो ने कहा कि देखो, अगर हम चाहते हैं कि एक अच्छा राज्य स्थापित हो तो उसके लिए शासन की बागडोर, यानी कि जो, जो सबसे बड़ा व्यक्ति होगा शासन का, जिसके पास सत्ता होनी चाहिए, वो दार्शनिक होना चाहिए, फिलोसफर होना चाहिए। और अगर कोई फिलोसफर राजा या शासक नहीं है तो जो भी राजा या शासक है उसको फिलोसफर बन जाना चाहिए, दार्शनिक बन जाना चाहिए। अब एक बहुत अच्छी चीज़ है इसको लेकर, तो आप यहाँ पर इसको समझिए। ये थोड़ा सा मैं मजाक के तौर पर थोड़ा सा समझाऊंगा। देखिए अब क्या हुआ कि प्लेटो ने ऐसा कह तो दिया कि वो दार्शनिक होना चाहिए, जो शासक होगा वो दार्शनिक होना चाहिए, इससे एक आदर्श राज्य बन जाएगा। अब इसी के चलते उन्नीस सौ सतासी ईसा पूर्व में प्लेटो को सिसिली की राजधानी सिया सिराक्यूस के शासक डायोनीसियस का यह निमंत्रण मिला कि वह उसके राज्य को अपनी कल्पना के अनुरूप आदर्श राज्य में परिणत कर दें। अब एक शासक था सिसिली का, डायोनीसियस, उसने इनविटेशन दिया प्लेटो को कि आइए हमारे राज्य को आदर्श राज्य में बदल दीजिए, आप जो जो कहेंगे हम कोशिश करेंगे वो वो चीज़ करें और हमारा राज्य भी आदर्श बन जाए। अब प्लेटो गया। अब प्लेटो ने कहा कि अब आदर्श राज्य बनाने के लिए पहले शासक को, यानी कि आपको दार्शनिक बनना पड़ेगा। राजा ने कहा चलो ठीक है, दार्शनिक बन जाते हैं। बट प्लेटो ने जब उसको नियम बताए कि दार्शनिक बनने के लिए आपको ये ये सारे नियम फॉलो करने पड़ेंगे, तो अब वो वो मतलब थोड़ा सा गुस्सा हो गया कि मैं तो शासक हूँ, अब मैं इतना त्याग कैसे कर सकता हूँ। तो डायोनिसियस थोड़ा सा गुस्सा हो गया, तो उसने मना कर दिया कि नहीं मैं दार्शनिक नहीं बनूंगा। तो फिर प्लेटो ने कहा कि ठीक है भाई, जब तुम दार्शनिक नहीं बनोगे तो तुम्हें राजगद्दी छोड़ देनी चाहिए और किसी फिलोसफर को अपनी गद्दी पर बैठा देना चाहिए, इससे तुम्हारा राज्य आदर्श राज्य बन जाएगा। तो इससे डायोनिसियस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और इसी के चलते उसने प्लेटो को गुलाम बना लिया। वो तो भला हुआ कि जब वो उस प्लेटो को गुलाम बनाकर बेच रहा था तो प्लेटो के ही दोस्त ने प्लेटो को खरीद लिया और उसे आज़ाद कर दिया। तो अच्छा हुआ प्लेटो बच गया। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ये मजाक के तौर पर था, बट हाँ ये सीरियस था, ये चीज़ें जो है वो सही बातें हैं। तो इन्हीं के अनुभवों के आधार पर उसने अपनी, यानी कि प्लेटो ने अपनी परवर्ती कृतियाँ स्टेट्समैन, जिसमें राजमर राजमर्मज्ञ एक शब्द आ रहा है यहाँ पर, उसका मतलब है राजनीतिज्ञ यानी कि राजनेता। अब ये जो अनुभव थे प्लेटो की लाइफ के, उन्हीं अनुभवों के आधार पर प्लेटो ने एक स्टेट्समैन और लॉज नाम की दो बुक लिखी थी, जिनमें आदर्श को यथार्थ के साथ जोड़ने का प्रयत्न किया गया है। यहाँ उसने मनुष्य के वास्तविक स्वभाव और उसकी कमजोरियों को स्वीकार करते हुए यह मत व्यक्त किया कि यथार्थ के धरातल पर ऐसे आदर्श राज्य को साकार करना संभव नहीं है।
जिस पर दार्शनिकों का शासन स्थापित हो जाए। इसलिए उसने यहाँ ऐसे आदर्शवत राज्य की स्थापना का प्रस्ताव रखा जिस पर कानूनों का शासन रहेगा। अब देखिए दोस्तों, अब प्लेटो इन सभी अनुभवों के आधार पर, जब प्लेटो के साथ एक घटना घटी थी, मैंने बताया ना, डायनो सॉरी डायोनीसियस जो एक राजा था, तो उसने गुलाम बना लिया था उसको। तो अब प्लेटो समझ गया था कि आदर्श राज्य बनाने की जो फिलॉसफी थी, जो सिद्धांत था, वो पूरी तरह अब असली लाइफ में स्थापित नहीं किया जा सकता, क्योंकि राजा दार्शनिक नहीं बनेगा और ऐसा बहुत कम होता है कि कोई दार्शनिक राजा बन पाए। तो उसने कहा फिर भी अगर हम आदर्श राज्य बनाना चाहते हैं तो एक और तरीका है। अब ये तो असली चीज़ नहीं है जो पहले उसने बताई, असली में स्थापित नहीं हो पाएगा। तो दूसरा तरीका उसने कहा कि अगर राजा के ऊपर कानूनों को लाद दिया जाए, या राजा या शासक है कि उसके ऊपर कानूनों को लाद दिया जाए, अगर वो कानून के अंडर में रहकर अपना काम करेगा तो इससे भी एक आदर्शवत राज्य की स्थापना हो सकती है। तो फ्रेंड्स, I hope यहाँ तक आप इंट्रोडक्शन काफ़ी अच्छे से समझ गए होंगे कि प्लेटो कौन था, उसका जन्म कहाँ पर हुआ था, फिर उसने कहीं यात्राएं की थी, कई सारी यात्राएं की थी, सुकरात के साथ वो लंबे समय तक रहा था, तो उसका प्रभाव था, सुकरात का भी एक गहरा प्रभाव पड़ा था प्लेटो के ऊपर। प्लेटो ने एक एकेडमी की स्थापना की थी जिससे कि अरस्तु निकल कर अब सामने आया था। इसके बाद प्लेटो ने एक बुक लिखी थी रिपब्लिक, जिसमें उसने दार्शनिक राजा वगैरह की बात की थी, न्याय सिद्धांत की बात की थी। बट हाँ, फिर दार्शनिक राजा का सिद्धांत उतना अच्छा नहीं हो पाया, तो उसने बाद में कहा कि अगर हम राजा के ऊपर थोड़े कानूनों को लाद देते हैं तो उससे भी एक आदर्शवत राज्य स्थापित हो सकता है। तो ये था इंट्रोडक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। आप इन सभी पॉइंट्स को नोट डाउन करिए और समझिए। फ्रेंड्स, फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और प्लेटो से रिलेटेड दूसरी वीडियोस को भी ज़रूर देख लें। Thank you.